हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे यूट्यूब चैनल Studyland पर। दोस्तों आज फिर हम डिस्कस करेंगे हरियाणा Gk के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो एग्ज़ाम में आपको हेल्प कर सकते हैं। ग्राम सचिव, पटवारी, एस्टेट या दुर्गा शक्ति, कोई भी Hssc का एग्ज़ाम हो या Htet का एग्ज़ाम हो, उसमें आपको ये क्वेश्चंस हेल्प करेंगे दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों आज की सीरीज़ में पहला क्वेश्चन है, ग्रीन रोड ऑफ हरियाणा कौन सा है, यानी हरियाणा का ग्रीन रोड किसे कहा जाता है? तो पटौदी गुरुग्राम को हरियाणा का ग्रीन रोड ऑफ हरियाणा कहा जाता है। नेक्स्ट है, हरियाणा में नाहर सिंह स्टेडियम किस जिले में है? बहुत बार एग्जाम में आया दोस्तों, हरियाणा में नाहर सिंह स्टेडियम किस जिले में है? तो ये फरीदाबाद जिले में है, जो 1981 में बनाया गया था। हरियाणा में नाहर वन्य जीव अभयारण्य ये किस जिले में है? दोस्तों स्टेडियम फरीदाबाद में है और नाहर वन्यजीव अभयारण्य ये रेवाड़ी में है दोस्तों। नेक्स्ट है, हरियाणा में बुढ़िया का किला कहाँ स्थित है? तो हरियाणा में बुढ़िया का किला यमुनानगर में स्थित है दोस्तों। हरियाणा में बुढ़िया का रंग महल ये भी यमुनानगर में है। बीरबल का महल, दोस्तों बीरबल का महल आ जाए तो ये कहाँ पर आपका? ये फतेहपुर सीकरी। हरियाणा में बीरबल का छत्ता कहाँ स्थित है? दोस्तों याद रखना, हरियाणा में बीरबल का महल कहाँ है? फतेहपुर सीकरी। और हरियाणा में बीरबल का छत्ता कहाँ है? नारनौल में। नेक्स्ट है, हरियाणा में पंचमुखी हनुमान मंदिर कपाल मोचन यमुनानगर में, जिसमें हाल ही में अभी मेला लगा हुआ था दोस्तों। हरियाणा में पंचवटी मंदिर कहाँ स्थित है? तो पलवल में। पंचवटी से पलवल याद रखना है। रानी की खिड़की के नाम से प्रसिद्ध किला कौन सा है? तो छछरौली का किला यमुनानगर में रानी की खिड़की के नाम से प्रसिद्ध है। रानी की ड्योढ़ी हरियाणा में कहाँ है? रानी की ड्योढ़ी रेवाड़ी में। माता समलोटी देवी का मंदिर कहाँ है? तो मोरनी हिल्स पंचकुला में। मोरनी हिल्स पंचकुला में दोस्तों। मोरनी हिल्स एग्जाम में कई बार आ सकता है कि सबसे ज़्यादा यहाँ पर क्या होता है, तो यहाँ पर हर्ड होती है सबसे ज़्यादा दोस्तों मोरनी हिल्स में। और कौन से पर्वत श्रृंखला की ये शाखा है? तो ये शिवालिक माउंटेन रेंज की शाखा है दोस्तों, याद रखनी है आपने। नेक्स्ट है, हरियाणा में हनुमान जी का सबसे बड़ा मेला कहाँ पर लगता है? तो ये चरखी दादरी में लगता है दोस्तों, इमलोटा मंदिर में। नेक्स्ट है, हरियाणा में भीमा देवी मंदिर कहाँ पर है? तो पंचकुला में। नेक्स्ट है, हरियाणा में भीमेश्वरी देवी का मेला कहाँ लगता है? तो बेरी झज्जर में भीमेश्वरी देवी का मेला लगता है।
नेक्स्ट है, गुलाबों के उत्पादन में देश में कौन सा स्थान प्रथम है दोस्तों? कहाँ पर किस स्थान को प्रथम स्थान मिला है? तो चंडीगढ़ में। चंडीगढ़ में रोज़ गार्डन भी है, तो गुलाबों के उत्पादन में ये सबसे पहले नंबर पर है। नेक्स्ट है, गुलाबों के उत्पादन में हरियाणा में किसको स्थान प्राप्त है? तो पंचकुला को। नेक्स्ट है, आगे बढ़ते हैं। हरियाणा का सर्वाधिक आर्द्र आर्द्र भूमि वाला जिला कौन सा है? यानी वेटलैंड वाला, तो झज्जर है दोस्तों। हरियाणा का सर्वाधिक शुष्क भूमि वाला जिला कौन सा है? तो महेंद्रगढ़। हरियाणा का सर्वाधिक आर्द्र शुष्क भूमि वाला जिला हिसार। तो कंफ्यूज मत होना, जो माइनर सा जो इसमें अंतर है वो आपने याद रखने हैं। हरियाणा में किस स्थान पर दुख भंजेश्वर मंदिर स्थित है? तो कुरुक्षेत्र में दुख भंजेश्वर मंदिर स्थित है। हरियाणा में किस स्थान पर लीलाधर दुखी स्मारक सरस्वती संग्रहालय है? सिरसा में। हरियाणा राज्य खेल परिसर स्टेडियम कहाँ पर है? फरीदाबाद में। हरियाणा का प्रथम खेल विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो राई सोनीपत में। हरियाणा का प्रथम पर्यटक विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो राई सोनीपत। दोनों का एक ही रहेगा आंसर। नदियाँ नहरों का शहर किसे कहा जाता है? तो टोहाना फतेहाबाद को नदियों या नहरों का शहर कहा जाता है। 307 बावड़ियों का शहर किसे कहा जाता है? तो 360 बावड़ियों का शहर आपका पिंजौर, याद रखना है। तहसील और विधानसभा क्षेत्र इंद्री किस जिले में है? तो करनाल में है। ब्लॉक इंद्री किस जिले में है? मेवात में। मछुआरों का स्वर्ग किसे कहा जाता है? तो हथनी कुंड यमुनानगर को। पक्षियों का स्वर्ग किसे कहा जाता है? तो सुल्तानपुर झील जो फारूक नगर गुरुग्राम में है, ये याद रखना आपने, जहाँ पर साइबेरियन क्रेन पाए जाते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है, जाट गजट पत्र का प्रकाशन रोहतक में किसने किया था? तो सर छोटू राम जी ने 1916 में किया था। जाट समाचार पत्र गुरुग्राम में किसने निकाला था? तो बाबू कन्हैया लाल ने निकाला था, ये भी आपने याद रखना है। जाट गजट सर छोटू राम जी, जाट समाचार पत्र तो बाबू कन्हैया लाल। हरियाणा में सर्वाधिक लाल मिट्टी कहाँ पाई जाती है? तो सिरसा में पाई जाती है। हरियाणा में सर्वाधिक लाल चेस्टनट मिट्टी कहाँ पाई जाती है? तो यमुनानगर में। हरियाणा की प्रथम पैरालंपिक महिला कौन है? तो हीना कल्याण यमुनानगर, जो एक धावक थी दोस्तों। अर्जुन अवार्ड जीतने वाली हरियाणा की प्रथम महिला कौन सी है? तो गीता जुस्ती 1976 में, जो गुरुग्राम से संबंधित है और धावक हैं, यानी एथलीट हैं। नेक्स्ट है, हरियाणा का अक्षांशीय विस्तार क्या है? तो 27 डिग्री उनतालीस से लेकर 30 डिग्री 55 उत्तरी अक्षांश, ये हरियाणा का अक्षांशीय विस्तार है। भारत का अक्षांशीय विस्तार 8 डिग्री 4 से लेकर सैंतीस डिग्री 6 उत्तरी अक्षांश, याद रखने हैं। देखिए एग्ज़ाम में बहुत से बच्चे इन चीज़ों को छोड़ जाते हैं, लेकिन ये आपको सारे ही याद करने हैं दोस्तों, क्योंकि यही आपके स्कोरिंग क्वेश्चंस होते हैं। तो ये आपने अक्षांश और देशांतर यहाँ से नोट डाउन कर लेने हैं। नेक्स्ट है, हरियाणा का क्षेत्रफल कितना है? तो हरियाणा का क्षेत्रफल दोस्तों चौवालीस दो सौ बारह वर्ग किलोमीटर आपने याद रखना है। नेक्स्ट है, भारत का क्षेत्रफल कितना है? तो बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर भारत का क्षेत्रफल है। हरियाणा के गठन के समय हरियाणा का जनसंख्या घनत्व कितना था? तो प्रति वर्ग किलोमीटर दो सौ सत्ताईस व्यक्ति थे दोस्तों। 2011 के अनुसार हरियाणा का जनसंख्या घनत्व तो पाँच सौ तिहत्तर प्रति व्यक्ति वर्ग किलोमीटर और भारत का जनसंख्या घनत्व तीन सौ बयासी प्रति व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। हरियाणा की जनसंख्या देश की जनसंख्या के कितने परसेंट है? तो two point zero nine percent. Haryana का क्षेत्रफल देश का क्षेत्रफल के कितने परसेंट है? तो one point thirty four percent. क्षेत्रफल के हिसाब से हरियाणा का राज्यों में कौन सा स्थान है? तो बीसवां स्थान है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। साक्षरता के हिसाब से हरियाणा का देश में कौन सा स्थान है? तो पंद्रहवां स्थान है दोस्तों। नेक्स्ट है, एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को हरियाणा की कितनी साक्षरता थी? तो बीस परसेंट, वर्तमान में seventy five point six percent. Next है, हरियाणा का क्षेत्र कब ब्रिटिश यानी ईस्ट इंडिया कंपनी को सौंप दिया गया था? तो 1803 में सौंप दिया गया था। नेक्स्ट है, हरियाणा पर पूर्णतः ब्रिटिश शासन कब तक, कब हो गया था? तो 1809 में या 10 ईस्वी पूर्णतः ब्रिटिश शासन के अंडर आ गया था हरियाणा। नेक्स्ट है, हरियाणा को किस राज्य से अलग करके अंग्रेजों ने पंजाब में मिलाया था? तो यूपी से अलग करके अठारह सौ अट्ठावन में पंजाब में मिला दिया था। अलग हरियाणा की मांग कब उठने लगी? तो 1907 ईस्वी में अलग हरियाणा की मांग उठने लगी। उन्नीस सौ उनचास में पंजाब के सीएम कौन थे? तो भीमसेन सच्चर पंजाब के सीएम थे दोस्तों। और पंजाब के पहले सीएम कौन थे दोस्तों? तो गोपी चंद भार्गव, जो सिरसा से थे। नेक्स्ट है, तो ये जो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपको याद रखने हैं, जो एग्जाम में आपको हेल्प करेंगे। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा दोस्तों। तब तक के लिए पढ़ते रहें और आगे बढ़ते रहें। Thank you so much.